Hello student, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूँ मासिक आकलन 2022-23 माह जुलाई 2022 कक्षा पाँचवीं विषय पर्यावरण अध्ययन ईवीएस एनवायरमेंटल स्टडीज़ के बारे में बताने वाला हूँ। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। 25 अंकों का पूर्णांक है, खंड अ पर 20 अंक और खंड ब पर 5 अंक। खंड ब है प्रयोजना, प्रोजेक्ट और सर्वे कार्य। खंड अ है आपका लिखित कार्य जिसको कालखंड में ही पूरा किया जाना है। तो खंड अ पहले देखते हैं। पौधों की डाली पर एक जगह से एक पत्ती निकलती है तो उसे कहते हैं अकेली पत्ती, जोड़ीदार पत्ती या दोनों कोई नहीं, तो इसका होगा अकेली पत्ती। मच्छर अंडे देती है जमे हुए गंदे पानी, घोंसले में, जमीन में, पेड़ों में, तो इसका उत्तर क्या होगा? ऑप्शन अ, जमे हुए गंदे पानी में मच्छर क्या देती है? अंडे देती है। इसमें आपको संकेत बताना है, तो ये संकेत किसका है? नदी का संकेत है। नाड़ी विन्यास पाया जाता है पत्तियों में, तना में, जड़ में और सभी में, तो आपको बताना है इसका उत्तर क्या होगा? पत्तियों में। उसके बाद है अति लघु उत्तरी प्रश्न, सर्वे क्यों किया जाता है? इसके दो कारण आपको बताना है। सर्वे करने से उस परिवार का पता लगता है और वहाँ का उसका व्यवसाय क्या है, क्या काम करते हैं, कितने पढ़े लिखे हैं, इन सभी चीज़ों की जानकारी प्राप्त होती है। यहाँ पर केवल चित्र बनाना है मुसला जड़ और रेशेदार जड़ का। उसके बाद अगला प्रश्न, यदि तुम पूर्व दिशा की ओर चेहरा करके खड़ा हो तो तुम्हारे दाएं और बाएं हाथ की दिशा कौन सी होगी उसको बताना है। तो एक तरफ आपको उत्तर और एक तरफ आपका दक्षिण दिशा होगा। यहाँ पर संकेत बनाना है मंदिर के लिए, जंगल के लिए और कुआं के लिए यहाँ पर संकेत बनाना है। नौवां प्रश्न देखते हैं, ऐसे कोई तीन पौधों के नाम बताइए जिनकी पत्तियों में कांटे होते हैं, जैसे गुलाब का है, कैक्टस है, नागफनी है, ये सब चीज़ों के बारे में आपको लिखना है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बनाना है। कक्षा पाँच की रुचि इस प्रकार है, गीत गाना चालीस विद्यार्थी, किताबें पढ़ना तीस विद्यार्थी, अभिनय करना दस विद्यार्थी, बागवानी करना दस विद्यार्थी। इसका स्तंभ बार यानी कि बार ग्राफ आपको तैयार करना है, जो आपको तैयार करना है। उसके बाद खंड ब देखते हैं, प्रयोजना कार्य, प्रोजेक्ट कार्य। आपके इलाके में कौन से सांप पाए जाते हैं? जैसे आपके में अजगर सांप होता है, असोड़िया सांप होता है, पिटपिटी सांप होता है और भी सांप आप जानते हैं, उनके बारे में लिखना है यहाँ पर और उनके नाम आपको पता करना है। ये पाँच अंकों का प्रोजेक्ट कार्य रहेगा। इसका उत्तर आपको मैं नेक्स्ट वीडियो पर किस तरह से देना है इसके बारे में बताऊंगा। Thank you so much.